नमस्कार। सभी संस्कृत प्रेमियों को सादर प्रणाम करते हुए आज की इस कक्षा को प्रारंभ करेंगे, क्योंकि आज की ये कक्षा बड़ी अहम होने वाली है। आज हम अध्ययन करने वाले हैं संस्कृत साहित्य के उन प्रमुख ग्रंथों को और उनके विषय में कुछ सामान्य रूप से ऐसी जानकारियाँ जो कि जन सामान्य से बहुत दूर हैं। ऐसी जानकारियों को परीक्षा की दृष्टि से हमें क्या अध्ययन करना है, कितना जानना अहम है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। आइए आज की इस कक्षा को प्रारंभ करते हैं। जो भी लोग अभी जुड़ गए हैं इस क्लास में, वो एक बार आ, मैं स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ और मुझे बताइएगा कि क्या आपको मेरी स्क्रीन दिख पा रही है। अगर दिख पा रही है तो जल्दी से चैट बॉक्स में बताइएगा। स्क्रीन शेयर मैंने कर दी है आप लोगों के साथ में, कृपया बताइए कि स्क्रीन आपको दिख रही है अथवा नहीं। मेरी आवाज आप लोगों तक आ रही है? चैट बॉक्स में बता दीजिएगा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद प्रियांशी जी और ब्रजेश जी का आपने बता दिया है। आप देखिएगा, मैंने पिछली जो कक्षा आपकी कल वाली हुई थी उसमें स्पष्ट रूप से दिशा निर्देश दिया था कि हमें पूरा अध्ययन नहीं करना है, क्योंकि आपकी इकाई में स्पष्ट रूप से उल्लिखित है। आप देख पाएँगे तो पाएँगे कि उसमें लिखा हुआ है सामान्य रूप से कि इनका सामान्य अध्ययन, भाई शिशुपाल वधम का, किरातार्जुनीयम का, रघुवंश का सामान्य अध्ययन, इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप 19, 20, 22 सर्गों को पूरा पढ़ेंगे। सामान्य अध्ययन का मतलब पूरा नहीं पढ़ना है, सामान्य अध्ययन का मतलब है सामान्य रूप से आपको मोटी मोटी उसकी जानकारी होनी चाहिए। आप उस ग्रंथ के बारे में इतना जान सकें कि आप उसको पढ़ें, पढ़ा सकें। विशेष गहन रूप से वो आपसे प्रश्न पूछने वाले नहीं है। सामान्यतः आपको पढ़ना है उसका मंगलाचरण पढ़ लो या फिर उसका प्रथम सर्ग पढ़ लो। दसवीं इकाई की ये जो महत्वपूर्ण आज की कक्षा होने वाली है, इसमें हम जानेंगे माघ के बारे में, माघ के द्वारा लिखित शिशुपाल वध के बारे में। माघ के बारे में हम जान चुके हैं, उनके बारे में अब इसमें नहीं जानना है, हमें जानना है माघ लिखित शिशुपाल वधम के बारे में। देखिएगा, पिछली कक्षा में हमने पढ़ा था किरातार्जुनीयम के विषय में और रघुवंश के विषय में, तो दोनों बड़े प्रमुख ग्रंथ थे, हमने दोनों के बारे में पढ़ लिया। एक और तीसरा ग्रंथ है शिशुपाल वधम। आइए इसको आज फटाफट फिनिश करते हैं। देखिएगा शिशुपाल वधम, इसमें आप देखेंगे तो पाएँगे इसकी प्रमुख विशेषताओं को देख लेते हैं। इसकी प्रमुख विशेषताएँ क्या हैं? तो सबसे पहली विशेषता यह है कि ये रचयिता इसके हैं महाकवि माघ, और माघ की एकमात्र कृति है ये, जिसका नाम है शिशुपाल वधम। आप देखिएगा, मैं यहाँ पर लेजर पॉइंट हाईलाइटर से हाईलाइट भी करते जा रहा हूँ। रचयिता इसके कौन है? रचयिता हैं इसके माघ, और उनकी एकमात्र कृति है जिसका नाम है शिशुपाल वधम। इसके सर्ग कितने हैं? सर्ग हैं इसके बीस। कितने सर्ग हैं? बीस सर्ग हैं। महाकाव्य है ये। आ, अच्छा इसमें 1650 कुल पद्य हो जाते हैं। रीति इनकी है पांचाली। पांचाली रीति वो होती है जिसमें समास युक्त पदों का अधिकाधिक प्रयोग होता है, वो पांचाली होती है। अब देखिएगा, ऐसे भी याद कर सकते हैं आप। कैसे याद करेंगे? आप ऐसे याद कर सकते हैं कि पांचाली दूसरा नाम है द्रौपदी का, और द्रौपदी जो है वो श्री कृष्ण की बहन थी, उन्होंने भी उन, उन्होंने ही इनको बचाया था चीरहरण के समय पर, ठीक है। तो पांचाली द्रौपदी शिशुपाल वधम में है और शिशुपाल का वध श्री कृष्ण ने किया था। तो आप इस तरीके से याद करिए, क्योंकि वधम नाम आया है, वधम माने मारना, मारना काटना, वीर रस का विषय है, वीर रस वीरता पूर्ण कार्य है, किसी का वध कर पाना, तो ये वीर रस का इसमें प्रमुख रूप से वर्णन है। विद्वानों के बीच में बड़ी एक प्रसिद्ध उक्ति है कि काव्य शुमागा कवि कालिदासः, कि कवियों में अगर कोई श्रेष्ठ है तो वो है कौन? हम सबके प्रिय कालिदास जी, ठीक है। तो कालिदास विद्वानों के बीच में प्रसिद्ध कवि के रूप में विख्यात है, सर्वश्रेष्ठ कवि हैं। लेकिन काव्य की जब बात आती है तो स्पष्ट रूप से कहा जाता है विद्वानों के मध्य में कि भाई अगर आपको काव्य देखना है, पढ़ना है और, और एक उत्कृष्ट काव्य चाहिए तो भाई संस्कृत में एक काव्य है, आ, कौन सा? वो है माघ लिखित शिशुपाल वधम। माघ का जो काव्य है वो काव्य बड़ा उत्कृष्ट कोटि का होता है। देखिएगा, माघ का काव्य बड़ा उत्कृष्ट है। पंद्रहवें सर्ग में इसके आप देखेंगे चौंतीस श्लोक ऐसे हैं जिनकी टीका मल्लीनाथ जी ने नहीं की। अब आप कहेंगे मल्लीनाथ जी कौन है, तो मैं आपको बता चुका हूं मल्लीनाथ जी ऐसे संस्कृत के बड़े अच्छे ज्ञाता हुए हैं, एक पूर्वाचार्य हुए हैं जिन्होंने संस्कृत साहित्य के प्रमुख ग्रंथ जो बृहत्त्रयी और लघुत्रयी में आते हैं उन तीनों तीनों पर टीका की है, उत्कृष्ट टीका की है। और इसके बाद एक और आता है भट्टी काव्य, जिसको रावण वध भी कहते हैं, उस पर भी इन्होंने टीका की है। बड़ी प्रसिद्ध टीकाएं हैं इनकी। संजीवनी टीका जो कालिदास के कुमार संभव आदि पर इन्होंने की है, रघुवंश पर की है, वो प्रसिद्ध हैं। हाँ, घंटापथ टीका किस पर है बताइएगा आप कमेंट बॉक्स में, सारे पार्टिसिपेंट जितने भी आज जुड़े हुए हैं बताइए, घंटापथ टीका मल्लीनाथ जी की किस ग्रंथ पर लिखी गई है बता दीजिएगा, कल पढ़ाया भी था मैंने। अब और बता देता हूं, पांच पद्य तो इसमें कवि वर्णन के हैं और इन सबको मिलाकर के 1650 पद्य हो जाते हैं, 1650 श्लोक हो जाते हैं। आगे देख लीजिए कि और हमें इनके बारे में और क्या जानना है।
तो देखिएगा, सबसे पहले इनकी कथा वस्तु क्या है? सो कथा वस्तु देखिएगा, पहला सर्ग होता है जिसमें नारद जी आते हैं द्वारका। द्वारका आने के बाद में श्री कृष्ण जी उनका स्वागत करते हैं। स्वागत तो करेंगे ही, ठीक है। अब नारद जी जो है वो शिशुपाल के पूर्व जन्म को बता देते हैं और बताते हैं कि उसने कितने अत्याचार किए थे और शिशुपाल वध के लिए उनको प्रेरणा देते हैं कि साहब आप इनको जो है वध कर दीजिए। अच्छा मैं आपको बता देता हूँ, शिशुपाल वध के प्रथम और द्वितीय सर्ग बड़े महत्वपूर्ण हैं। क्यों महत्वपूर्ण हैं भाई? वैसे तो सारे ही महत्वपूर्ण हैं। प्रथम और द्वितीय सारे यूनिवर्सिटी के पाठ्यक्रम में आपको मिल जाएगा। भाई जब हमने शास्त्री की थी तो हमारे शास्त्री द्वितीय और तृतीय वर्ष में हमने इसको पढ़ा हुआ है, द्वितीय वर्ष में इसको पढ़ा है हमने। हाँ तो आप देखिएगा, आपने भी पढ़ा होगा और आपने नहीं पढ़ा है तो और दूसरी यूनिवर्सिटी में किसी ना किसी बीए में, शास्त्री में, आचार्य के पाठ्यक्रम में होता ही होता है। तो प्रथम और द्वितीय सर्ग आपका प्रमुख है, बाकी सब क्योंकि वो आ, किसी ने पढ़े नहीं है और उनसे ज्यादा प्रश्न नहीं आते, यूनिवर्सिटी के पाठ्यक्रम में भी नहीं है, इसलिए उसका ज्यादा कोई विशेष वर्णन होता नहीं। अब फिर क्या होता है, जब वो नारद जी चले जाते हैं तो दूसरे सर्ग में क्या होता है, श्री कृष्ण, बलराम और उद्धव ये तीनों बैठ करके मंत्रणा करते हैं। बलराम जी तो आप जानते ही वो हल लेकर के, वो तो जो है हलधर थे और हल लेकर के वो <clears throat> बैठे रहते हैं। तो तुरंत, अच्छा एक मिनट रुकिएगा, उत्तर इन्होंने दे दिए हैं चैट बॉक्स में, मैंने देखा है वही विपिन जी ने और रियलमी कौन जुड़े हुए हैं एक महानुभाव, उन्होंने भी बता दिया। किरातार्जुनीयम जो है उस पर घंटापथ टीका लिखी है किसने, हमारे मल्लीनाथ जी ने। अब देखो सर्ग दो में आ, श्री कृष्ण बलराम और उद्धव की मंत्रणा होती है और बलराम जी तो बलशाली हैं, वो कहते हैं कि चलो शिशुपाल पर आक्रमण करते हैं, निपटा के खत्म करते हैं इसको। लेकिन उद्धव कहते हैं भैया अभी ऐसा मत करो, इतनी जल्दबाजी ठीक नहीं है, अभी देखो हमें युधिष्ठिर एक राजसूय यज्ञ कर रहे हैं, पहले अपन सेना के साथ में वहीं चलते हैं, उसके बाद देखेंगे क्या करना है। अब ये लोग वहां पहुंच जाते हैं। अब प्रस्थान प्रस्थान में ही कई सारा वर्णन निकल जाता है, कई सारे सर्ग देखना क्या होता है। द्वारका से श्री कृष्ण इंद्रप्रस्थ के लिए प्रस्थान करेंगे। तीसरे सर्ग में नगरी का, सेना का, समुद्र, इन सब का वर्णन होता है। चौथे सर्ग में रैवतक पर्वत का वर्णन है। पांचवें सर्ग में रैवतक पर्वत पर जो है सैन्य दल की स्थापना कर देते हैं वो। छठवें सर्ग में छह ऋतुओं का वर्णन है। सातवें में वन विहार का वर्णन है। आठवें में जल क्रीड़ा रात्रि विहार का वर्णन है। नौवें सर्ग में संध्या का, चंद्रोदय का और श्रृंगार का वर्णन है। चंद्रोदय माने चांद निकलता है जब, ठीक है, रात्रिकालीन। और दसवें सर्ग में पान गोष्ठी और रात्रि विहार का सारा वर्णन है, बड़ा मनोरम। उसके बाद में फिर प्रातःकालीन बेला का वर्णन है सर्ग ग्यारह में, और बारहवें सर्ग में श्री कृष्ण का प्रस्थान और यमुना नदी का वर्णन आ जाता है। अब इनके बाद में क्या है, सर्ग तेरह आता है। सर्ग तेरह में श्री कृष्ण और पांडव इन सब का मिलन हो जाता है। भाई अब वहाँ गए इंद्रप्रस्थ, वहाँ जाकर के मिलेंगे। वहाँ जाकर के होता है मिलन, नगर में प्रवेश होता है। वहाँ की जो दर्शक नारियाँ हैं, श्री कृष्ण बलराम आदि को देखती हैं तो वो भौचक्की रह जाती हैं और उनकी जो चेष्टाएँ हैं, चित्र विचित्र चेष्टाएँ हाँ तो उन चेष्टाओं का वर्णन बड़ा गजब का उसमें किया है। चौदहवें सर्ग में युधिष्ठिर राजसूय यज्ञ का प्रस्ताव उनके सामने रखते हैं कि मैं यार राजसूय यज्ञ करने जा रहा हूँ। हाँ तो इस प्रकार से श्री कृष्ण के सामने देखिए कितना सम्मान श्री कृष्ण का वो करते थे स्पष्ट रूप से दिखाया जा रहा है। फिर श्री कृष्ण की पूजा होती है। वहाँ पर पूजा माने सम्मान आदि आतिथ्य सत्कार होता है, उनका पाद प्रक्षालन आदि होता है। ये सब करने के बाद जब ये सब हो जाता है, भीष्म जो है वो कृष्ण की स्तुति करते हैं। अब ये सब हो जाता है, इसके बाद में पंद्रहवां सर्ग आता है, शिशुपाल हो जाता है क्रोधित, गुस्से में आ जाता है। वो गुस्से में आ जाता है तो उसके पक्ष के जितने राजा हैं उन सबको वो बुला लेता है। बुला लेता है, उनसे कहता है कि भैया अब अपन को युद्ध लड़ना है, ठीक है। श्री कृष्ण के खिलाफ युद्ध लड़ने के लिए तैयार, वो अपने पक्ष के राजाओं को भी तैयार कर लेता है, वो कम थोड़ी था। शिशुपाल भी बहुत बलशाली था और उसके पक्ष में भी बहुत सारे राजागण थे, बहुत सारे राजा उसके पक्ष में थे। उन सबको क्या है तैयार कर लेता है, सब तैयार हो जाते हैं, बोले अब तो आर पार हो जाएगी। इसके बाद में क्या होता है, शिशुपाल का दूत आता है और श्री कृष्ण के समक्ष आ जाता है और द्वयर्थी शब्दों का प्रयोग करता है। द्वयर्थी शब्द बोलता है जिससे कि जो श्री कृष्ण समझ जाते हैं कि ये जो है द्वयर्थी संवाद कर रहा है। जब दूत इस प्रकार की बातें करने लग जाता है तो फिर वो समझ जाते हैं। फिर सात्यकी जो है उसका उत्तर देते हैं और दूत क्या करता है, शिशुपाल के प्रताप का, उनके जो है शौर्य का वर्णन करता है कि वो इतने बलशाली है ये सब। अब जैसे ही वो ये वर्णन करता है, फिर क्या था, फिर तो युद्ध होना ही था भाई, तुम हमारे घर में ही आकर के और शिशुपाल की प्रशंसा कर रहे हो। तो शिशुपाल के बारे में जब ज्यादा प्रशंसा कर देता है और उनको युद्ध के लिए घोषणा कर देता है, वो समाचार दे देता है दूत, तो श्री कृष्ण के पक्ष के जितने राजा हैं वो सब क्रोधित हो जाते हैं और सारी सेना मिलकर के बोले चलो अब प्रस्थान कर जाएँ। प्रस्थानम कर देते हैं, वो पहुँच जाते हैं। फिर क्या था, सर्ग अठारहवां जो है उसमें सेनाओं का भयंकर युद्ध उसमें बताया गया है, घोर युद्ध होगा, ठीक है, मार काट चलेगी पूरे में। उसके बाद में उन्नीसवां सर्ग जब आप देखेंगे तो ये बड़ा अच्छा मनोरम है। क्यों मनोरम है बता देता हूं आपको। इस उन्नीसवें सर्ग में आ, क्या किया है, इसमें चित्रालंकार का प्रयोग है और बढ़िया व्यूह रचना, सेना सेना के द्वारा कैसे युद्ध हो रहा है, कैसे व्यूह की रचना हो रही है, सब कुछ बढ़िया अच्छे तरीके से दर्शाया और बताया गया है। ये सब हो जाने के बाद अंत में आता है सबसे बढ़िया बीसवां सर्ग, जिसमें श्री कृष्ण और शिशुपाल इन दोनों का शस्त्र युद्ध होता है।
दोनों आमने सामने वहाँ जाते हैं और फिर आपको पता है कि श्री कृष्ण छोड़ते नहीं है, चक्र चला करके सुदर्शन चक्र से शिशुपाल का वध कर देते हैं। तो शिशुपाल वध होना ही है, क्योंकि नाम ही इस काव्य का है शिशुपाल वधम। तो इसमें फिर अंत में शिशुपाल का वध बीसवें सर्ग में होता है। अब आपसे कोई प्रश्न पूछ ले, कस्मिन सर्गे शिशुपालस्य वधा भवति, तो आप सीधा उसमें उत्तर कर दीजिए, अंत में सर्गे, विंशति सर्गे, विंशति तमे सर्गे। आपको तैयार रहना है, प्रश्न ऐसा आएगा। हाँ, चित्रालंकार से वर्णनम माघ काव्ये या शिशुपाल वध, शिशुपाल वधे कुत्र कस्मिन सर्गे अस्ति। तो आप चित्रालंकार का जानते हैं कि भाई चित्रालंकार का वर्णन उन्नीस में किया गया। अच्छा, कई बार उन्नीसवां नहीं दे करके ऑप्शन में अगर दे दें उपांत सर्ग, अब आप क्या समझेंगे? अंत के जो समीप है, सेकंड लास्ट है, उपांत उसको बोलते हैं। तो भाई आप उन्नीसवां हाँ या फिर उपांत सर्ग के नाम से इसको याद कर लीजिए, ये याद हो जाएगा आपको तो आपका काम पक्का है। आगे देखिएगा, फिर आता है कि शिशुपाल वध की जो कथा वस्तु है सब कुछ महाभारत के सभा पर्व से ली गई है। जो सभा पर्व है इसका, शिशुपाल वध का, ये सॉरी महाभारत का जो सभा पर्व है, दूसरा दूसरा नाम का पर्व है। हाँ, आदि पर्व पहला है, फिर सभा पर्व आता है दूसरा। तो दूसरे पर्व के अध्याय क्रमांक तैतीस से पैंतालीस उन्हीं अध्यायों से ली गई है और उसमें बताया कि युधिष्ठिर के यज्ञ में जाकर के श्री कृष्ण शिशुपाल का वध कर देते हैं। तो इस प्रकार से शिशुपाल वध की पूरी कथा यहाँ पर बताई गई है। आगे देखिएगा, जो इसकी कुछ विशेषताएँ देखो, श्री कृष्ण के द्वारा जो शिशुपाल वध है ये कथानक बहुत इतिहास प्रसिद्ध है। क्यों नहीं हो, महाभारत में इसका वर्णन है, भागवत पुराण में भी इसका वर्णन है, ज्यों का त्यों वर्णन है। तो आप मान लीजिए कि आ, ये जो है ये बिल्कुल समान समान ही जो है भागवत पुराण के दसम स्कंद में, हाँ, अध्याय इकहत्तर से पचहत्तर में पूरा समान समान ही शिशुपाल वध को स्पष्ट रूप से कहा। इसीलिए जो विद्वज्जन मानते हैं कि भैया ये भागवत पुराण ही इसका उपजीव्य है, इस शिशुपाल वधम का। महाभारत तो है, देखो ऑप्शन दो आ सकते हैं, भागवत पुराण या आ, क्या आ सकता है, भागवत पुराण भी आ सकता है और दूसरा महाभारत भी आ सकता है। तो आप ये तैयार रहिए कि महाभारत के सभा पर्व से ली गई है ये कथा और श्रीमद् भागवत पुराण से भी ली गई है। और एक बात कहूँ आपसे, श्रीमद् भगवत गीता मत लगा देना, भागवत पुराण अलग है, भगवत गीता अलग है, ठीक है? तो ये चीज़ें जो छोटी छोटी गलतियाँ हो जाती हैं, हम भागवत भागवत याद कर लो, भागवत से भगवत गीता लगा देते हैं लोग तो ये नहीं है, ये गलती आपको नहीं करनी। अब आप समझ लीजिएगा, इतना सब हो जाने के बाद पहला सर्ग देखिएगा, उसमें वंशस्थ छंद का प्रयोग किया गया है। वंशस्थ छंद के बारे में बताया था आपको कि जतौ तो वंशस्थ मुदीरितम जरौ, वंशस्थ छंद का उदाहरण है सॉरी लक्षण है तो आप उसको अच्छे से समझ करके जाइएगा। दूसरे सर्ग में अनुष्टुप का प्रयोग है, तीसरे सर्ग में उपजाति छंद है, और चौथे सर्ग में बहुत सारे छंदों का प्रयोग किया है, किसी एक पर्टिकुलर छंद का प्रयोग नहीं है, इसीलिए हम उसका नाम नहीं दे रहे हैं। सर्ग के अंत में हर जगह छंद का परिवर्तन है, जो कि होना भी चाहिए। महाकाव्य के लक्षणों में विशेष रूप से ये बताया जाता है कि भाई सर्ग में आपको छंद परिवर्तन करना है। माघ ने इसमें क्या किया है, उन्नीसवें सर्ग में एक अक्षर अक्षर सर्वतोभद्र मुरजबंद प्रतिलोम यमक, हाँ गोमूत्रिका बंद समुद्र यमक अर्ध प्रतिलोम यमक और चक्रबंद जैसे बहुत जटिल जटिल चित्र काव्यों का प्रयोग किया है, जो बहुत कठिन पाए जाते हैं। भैया लोग कहते हैं कि तावद भा भारवेर भाति यावद माघस्य नोदया, जब तक माघ का उदय नहीं हुआ था तब तक भारवी भारवी छाए हुए थे, जैसे ही उस उनका उदय हो गया तो भारवी तो जो है विलुप्त हो गए। उनके बारे में अब लोग उतनी रुचि नहीं लेते थे। भारवी की भी अपनी विशेषताएँ हैं, लेकिन यहाँ पर मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि माघ उनसे भी और आगे एक कदम बढ़ा देते हैं। तो लोग जब कोई व्यक्ति बहुत आगे के स्तर की बात करता है तो पीछे की बातों को लोग भूल ही जाते हैं, इसीलिए भारवी को फिर लोगों ने उतना याद नहीं किया या उतनी प्रशंसा नहीं की, उतना उनका अध्ययन नहीं किया। आइए इसका एक बार मंगलाचरण देख लेते हैं। मंगलाचरण इसका क्या कहता है? मंगलाचरण कहता है, श्रियः पतिः श्रीमति शासितुम जगत जगन्निवासो वसुदेव सद्मनि वसन्ददर्शावतरन्तमम्बरात् हिरण्यगर्भाङ्गभुवं मुनिं हरिः हिरण्यगर्भाङ्गभुवं मुनिं हरिः।
यहाँ पर ये जो मंगलाचरण है, श्री से इसका प्रारंभ है, जैसा किरातार्जुनीयम में भारवी जी करते हैं, सेम वही है। दूसरी चीज़, इसमें इन्होंने सीधा सीधा वस्तु निर्देशात्मक मंगलाचरण किया है, इसको भी आप याद रखिए। श्रिया पति ही जगन्निवासो जगत शासितुम श्रीमती वसुदेव सद्मनि वसन हरि अंबरात अवतरंतम हिरण्यगर्भांग भुवम मुनिम ददर्श। श्रिया पति जो श्री माने लक्ष्मी के पति थे, अर्थात जो कौन थे? जो रुक्मणी के पति थे, लक्ष्मी के पति थे, जगत की लक्ष्मी के जो पति थे। जगन निवासो भाई जगत में जो निवास करते थे या जगत के आधारभूत जो थे, जगत जिन जिन पर निवास करता था, जगत के जो कर्ता धर्ता थे हाँ ऐसे जगत शासितुम, जगत पर शासन करने के लिए, संसार पर शासन करने के लिए, नियंत्रण करने के लिए, नियंत्रित करने के लिए श्रीमती वसुदेव सदमनी, ये श्रीमती वसुदेव सदमनी का विशेषण है। तो देखिएगा, श्रीमती अर्थात लक्ष्मी से मति माने मतलब प्रत्यय का प्रयोग है कि लक्ष्मी युक्त वसुदेव सदमनी, वसुदेव के सदम माने महल में, सदम सदमनी सदमानी नपुंसक लिंग का शब्द है ये। तो वसुदेव सदमनी, वसुदेव के महल में वसन माने रहते हुए हरि ही माने जो विष्णु थे, हरि थे, उन्होंने अंबरात अवतरंतम, अंबरात माने आकाश से, अवतरंतम माने उतरते हुए, हिरण्य गर्भांग भुवम, हिरण्य गर्भ यानी कि ब्रह्मा के अंग भुवम, उनके शरीर से उत्पन्न, अर्थात उनके द्वारा उत्पन्न कौन? ब्रह्मा जी के जो है पुत्र कौन? मुनिम ददर्श ब्राह्म, जो उनके पुत्र थे, ब्रह्मा जी के पुत्र कौन थे? नारद थे। ब्रह्मा जी के पुत्र कौन थे? नारद थे। इसीलिए कहा हिरण्य गर्भांग भुवम मुनिम ददर्श, ददर्श माने देखा। इस प्रकार से यहाँ पर इसका प्रयोग किया है। अर्थ ये हुआ कि जो लक्ष्मी के पति थे और जगत के आधारभूत थे और संसार पर नियंत्रित कर, नियंत्रण करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए, संचालन करने के लिए जो लक्ष्मी से युक्त अर्थात सब सुविधाओं से उत्पन्न वसुदेव के महल में निवास कर रहे थे, कौन? ऐसे हरि अर्थात विष्णु ने आकाश से उतरते हुए हिरण्यगर्भांग भवम अर्थात ब्रह्मा जी के पुत्र को कौन थे? वो मुनि नारद थे, उनको ददर्श माने देखा। ये इसका पहला पद्य है और मंगलाचरण है। आप इसको पढ़ लीजिए, याद कर लीजिए, इनको रट्टा मार लीजिए, छोड़िएगा मत।
आगे इनकी प्रमुख सूक्ति, सूक्तियाँ हैं। सूक्तियों के बारे में मैं फिर कहूँगा, हमने यहाँ पर कुछ ही मात्र, कुछ ही सूक्तियों को लिया है। अब आप कहेंगे भैया पूरी सूक्तियाँ ले लेते, एक तो हमारे पास समय की कमी है, दूसरा हम एक चालीस मिनट की क्लास में जब हमें बहुत सारा विषय लेना होता है, तब हम सूक्तियों पर ज़्यादा समय वेस्ट नहीं कर सकते हैं। सूक्तियाँ आपको रटनी है, अच्छे से याद रखना है, ये सूक्ति किस ग्रंथ से कही गई है, क्योंकि एक जैसी सूक्तियाँ मिल जाती हैं, हम भूल जाते हैं, इसीलिए आप रट लीजिए। और सूक्ति क्या है? सु सु उक्ति इति सूक्ति, इसमें दीर्घ संधि है, तो जो अच्छी अच्छी उक्तियाँ हैं वही सूक्ति कहलाती हैं। हर एक वाक्य सूक्ति है, अगर वो अच्छा है और हमारे जीवन में काम में आ रहा है, यूनिवर्सल है, अगर वो सार्वभौमिक अगर कोई बात कही जाती है वो सूक्ति बन जाती है। तो मेरा कहना है जब जन सामान्य से जुड़ी कोई बात है वो सारी चीजें सूक्तियाँ ही हो जाती हैं। आप सब लोग भाई ग्रंथ में ऐसे तो हज़ारों सूक्तियाँ निकल आएँगी, सैकड़ों सूक्तियाँ निकल आएँगी, हमने कुछ ही लिए हैं, आप इनको अच्छे से पढ़ लीजिए। श्रेयसी केन तृप्यते, हाँ भाई श्रेष्ठ चीजों में कौन व्यक्ति तृप्त होता है? सदा अभिमान के धना ही मानिना, जो मानी व्यक्ति होते हैं उनके पास अभिमान ही एकमात्र धन होता है। महीयांसा प्रकृत्या मित भाषिणा, महान लोग प्रकृति स्वभाव से ही मितभाषी होते हैं। क्षणे क्षणे अन्नवतामुपैति तदेव रूपम रमणीयताया, जो क्षण क्षण में नवीनता को प्राप्त होता है वही रमणीयता का रूप है। गृहानुपैतम गृहानुपैतुम प्रणयादभीप्सवो भवन्ति ना पुण्यकृताम मनीषिणा, वही मनीषी लोग जो हैं वो अपुण्यकृत लोगों के घर में किसी कार्य विशेष के कारण ही जाते हैं, हाँ फालतू नहीं जाते हैं। जाते हैं तो मनीषी लोग विद्वज्जन जो है अपुण्यशाली लोगों के घर पर किसी कार्यवशात जाते हैं, प्रेम से नहीं जाते, मन से नहीं जाते, मजबूरी में जाते हैं। सर्वाः स्वार्थम समीहते, भैया सब कुछ स्वार्थ में ही समाहित हो जाता है। हम सब लोग यहाँ पढ़ रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं? स्वार्थ के लिए पढ़ रहे हैं भाई, अपना अपना स्वार्थ लेकर के हम पढ़ रहे हैं कि हमारी नौकरी लग जाए, ये हमारा स्वार्थ है। तो सब कुछ क्यों कर रहे हैं? स्वार्थ के लिए कर रहे हैं। सर्वाः स्वार्थम समीहते, समय एव करोति बलाबलम, भाई समय ही बलाबल करता है, अर्थात बलशाली और अबलशाली निर्बल बना देता है। कब? समय ही बना देता है। समय अच्छा चलेगा तो हम बलशाली हो जाएँगे। नान्यस्य गंधम अभिमान वृता सहन्ते, जो मान भृता होते हैं, मानी होते हैं लोग, वो लोग दूसरे की गंध को भी सहन नहीं करते। इस प्रकार से शास्त्रम ही निश्चित धियाम कौन सिद्ध मेती, वो कहते हैं जो निश्चित धी वाले वो लोग होते हैं वो सिद्धि को कहाँ प्राप्त नहीं करते, अर्थात वो सिद्धि प्राप्त कर ही लेते हैं जो शास्त्र में निश्चित धी वाले होते हैं। भवति महत्सु न निष्फला प्रयासः, भाई महान लोगों में जो प्रयास किया जाता है वो निष्फल नहीं होता है। यहाँ पर हमने शिशुपाल वध को पूरा किया। समाप्तम। धन्यवाद।